नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे चमत्कारी पत्तियों के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, यदि आप उनका सेवन हर रोज करेंगे या कुछ दिन लगातार कर लेंगे, तब आप 120 सालों तक निरोगी जीवन जियोगे, हर तरह की बीमारी से बचे रहोगे। इतनी चमत्कारी और इतनी कारगर हैं ये पत्तियां। और दोस्तों, ये पत्तियां भी आपको अपने आसपास ही मिल जाएंगी या आप इन पत्तियों को अपने घर पर गमले में भी उगा सकते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं ajwain ki pattiyan की। आपके घर में ajwain तो जरूर होगी और बड़े बुजुर्गों ने कभी ना कभी आपको ajwain खाने के फायदों के बारे में भी बताया होगा। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ajwain तो है ही फायदेमंद, ajwain ki pattiyan उससे भी अधिक चमत्कारी हैं आपके शरीर के लिए, आपके शरीर को निरोगी बनाने के लिए। क्योंकि ajwain की पत्तियों में विटामिन के, विटामिन ए और विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। दोस्तों, इसमें एंटीऑक्सीडेंट की भी बहुत अच्छी मात्रा होती है। दोस्तों, इसे आप कच्चा भी खा सकते हैं और पकाकर भी खा सकते हैं, पानी में उबाल कर भी पी सकते हैं, यानी बहुत सारे तरीकों से आप इसका सेवन कर सकते हैं, इसका पाउडर बनाकर भी सेवन कर सकते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में जो उपाय मैं आपको बताऊंगा, उससे यदि आप इन पत्तियों का सेवन करेंगे तब आपको चमत्कारी नतीजे दिखाई देंगे। तो चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं ajwain की पत्तियों से होने वाले चमत्कारी फायदों के बारे में। मूत्र संबंधी समस्या। दोस्तों, संतुलित मात्रा में सोडियम, आयरन, कैल्शियम और पोटासियम होने के कारण ajwain की pattiyan मूत्र से जुड़ी परेशानियों से आपको तुरंत छुटकारा दिलाती हैं। पाचन नली और मस्तिष्क में किसी भी तरह के संक्रमण और सूजन को रोकने में भी यह पत्तियां बहुत अधिक मददगार हैं। दोस्तों, ajwain की pattiyan एंटी एजिंग का भी काम करती हैं, यानी आपके चेहरे पर झुर्रियां नहीं आने देती, आपके चेहरे को बूढ़ा होने से रोकती हैं, आपको हमेशा जवान बनाए रखती हैं, आपके चेहरे को खिला खिला कर रखती हैं। दोस्तों, फेफड़ों के लिए फायदेमंद है ajwain की pattiyan. ajwain के पत्तों की चाय पीने से न सिर्फ आपका पेट साफ होता है बल्कि आपका पाचन भी इससे मजबूत होता है और आप पेट के बहुत तरह के रोगों से बचे रहते हैं। दोस्तों, ajwain की पत्तियों में शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबायोटिक, एंटी कैंसर और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जिससे इससे आपको बहुत तरह के फायदे होते हैं। यदि आपको खांसी जुकाम की समस्या है या पुराने से पुराना बलगम आपकी छाती में जमा है और आप उस कफ को बाहर निकालना चाहते हैं तो दोस्तों ajwain की pattiyan आपके बहुत अधिक काम की हैं, क्योंकि ajwain की पत्तियों का प्रयोग करके आप अपनी पुरानी से पुरानी खांसी, चाहे वो सिंपल खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो, काली खांसी हो, हर तरह की खांसी से छुटकारा पा सकते हैं, जुकाम को तुरंत कंट्रोल में कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आप अपनी बॉडी को डिटॉक्स करना चाहते हैं, यानी आपके शरीर में अवांछित पदार्थ है और आप उनको अपने शरीर से बाहर निकालना चाहते हैं, तब भी दोस्तों ajwain ki pattiyan आपके लिए चमत्कारी रूप से काम करती हैं और आपके शरीर को निरोगी बनाने का काम करती हैं। दोस्तों यदि आपको गठिया के दर्द या जोड़ों का दर्द या किसी भी तरह का अन्य दर्द है तो दोस्तों आपको ajwain की पत्तियों के जूस का सेवन जरूर करना चाहिए, क्योंकि इससे आपकी हड्डियां मजबूत होंगी, शरीर की कमजोरी दूर होगी और आपको इन्हें दर्द से भी छुटकारा मिलेगा। इसके अलावा भी यदि आपको हड्डियों का, जोड़ों का या मांसपेशियों का कहीं भी दर्द है, तब आप ajwain की पत्तियों को पानी में उबालकर उस पानी से भी उस चोट वाले, सूजन वाली जगह पर धो सकते हैं। इससे आपको तुरंत आराम मिलेगा। यदि आपको मोटापा की समस्या है, पेट पर आपके अधिक चर्बी है, तब भी दोस्तों ajwain ki pattiyan आपके लिए चमत्कारी रूप से काम करती हैं। ये आपके पेट की चर्बी को पिघलाने का काम करती हैं और आपको स्लिम और फिट बनाने का काम करती हैं। यदि आपको cholesterol की समस्या है, दिल की बीमारी है या ब्लॉकेज की समस्या है, या आप अपने शरीर की सभी ब्लॉकेज को खोलना चाहते हैं, तब भी ajwain आपके लिए बहुत कारगर दवा है। आप ajwain की पत्तियों का यदि सेवन करेंगे तो इससे आपका cholesterol लेवल सही होगा और यदि आपको cholesterol की कोई समस्या नहीं होगी तब आप heart blockage और heart attack जैसी बीमारियों से बचे रहेंगे, आपका दिल मजबूत होगा और आप दिल की बीमारियों से बचे रहेंगे। दोस्तों आप ajwain की पत्तियों का प्रयोग करके अपने डायबिटीज के जो स्तर है उसको भी कंट्रोल में रख सकते हैं और डायबिटीज की बीमारी के कारण होने वाली बहुत सारी बीमारियों से बचे रह सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गए फायदे ajwain की पत्तियों के। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि आपने ajwain की पत्तियों का प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों पहला तरीका तो ये है कि आप सुबह खाली पेट ajwain की चार से पांच पत्तियों को ऐसे ही खाली पेट चबाकर खा जाएं। एक तरीके से आप इसका सेवन कर सकते हैं। और जो दूसरा सबसे महत्वपूर्ण तरीका है, आप चार से पांच पत्तियां लें और उनको एक गिलास पानी में उबालकर उसका सेवन करें। और दोस्तों यदि आप इस तरीके से ajwain की पत्तियों का सेवन करेंगे तब आपको पूरे फायदे मिलेंगे और आपका पूरा शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा। आप हर तरह की बीमारी से बचे रहेंगे, आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति बढ़ जाएगी। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।